हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे लर्निंग आउटकम आधारित लर्निंग गेप सामग्री, आसपास पर्यावरण अध्ययन। कक्षा अपनी पाँच है और विषय आपका पर्यावरण अध्ययन है। तो देखिए यहाँ पर जो कि पेज नंबर इक्यावन दिया गया है, इससे स्टार्ट होता है, लेकिन अपनी वर्कशीट कुछ आगे से स्टार्ट होगी। तो ये कुछ सामग्री दी गई है जो अपने लिए नहीं है, तो अपन इसको छोड़ देंगे। यहाँ पर देखिए अपनी विषय सूची है, पहले ही वर्कशीट है, ये वर्कशीट का क्रमांक दिया गया है अपन को। तो पहली है फूलदार पौधे की पहचान। तो अपन वर्कशीट पेज क्रमांक 54 यानी कि चौवन से स्टार्ट करेंगे। टोटल कितनी वर्कशीट है इसमें? टोटल 10 वर्कशीट है, ठीक है। तो अपन इसमें पहली वर्कशीट का उत्तर देखेंगे। यहाँ से देखिए स्टार्ट होता है अपना वर्कशीट एक,
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको photo खींचना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको मिलेगा video solution. Class six to twelfth, IIT, JEE, NEET और CBSE बोर्ड और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
फूलदार पौधों की पहचान। तो अपना लर्निंग आउटकम EVS कोड है 401, पाठ अपना 11 फुलवारी जड़ों का जाल, पाठ 19। तो इसमें दो पार्ट दिए गए हैं अपन को, पाठ 11 फुलवारी जड़ों का जाल एंड पाठ 19 पाठ का नाम। इसके बाद एक कुछ परिचय दिया गया है अपन को, तो इससे कुछ अपन को सहायता मिलेगी, तो अपन इसको भी पढ़ लेते हैं। जैसे शाला में प्रधानाचार्य के द्वारा बच्चों को शैक्षणिक भ्रमण हेतु बगीचे की सैर ले जाने का वादा किया गया था। शहर से दूर पहाड़ियों के बीच बगीचे में तरह तरह के अमरूद, जामुन, आंवले, आम आदि के फलों के पेड़ थे। चारों ओर फूल लगे हुए थे। कनेर का फूल, गुलाब का फूल, पीला, लाल, गुलाबी, तरह तरह के फूल। टीचर सभी बच्चों को फूलों की विशेषता, उनके रंग रंग उनके आकार, घंटी जैसा, कटोरी जैसा, ब्रुश जैसा बताती जा रही थी। बच्चों को सब सुनना जानना अच्छा लग रहा था। आगे बढ़ते हुए टीचर ने बताया कि गुलाब, बेला, जास्मीन फूलों से इत्र बनाया जाता है। देखिए, गुलाब, बेला, जास्मीन फूलों से इत्र बनाया जाता है। हर श्रृंगार, यहाँ पर देखिए, हर श्रृंगार चाइना रोज से, रंग बनाए जाते हैं। बच्चे बीच-बीच में टीचर से फूलों के नाम पूछ रहे थे, साथ में गिरे हुए फलों को उठाकर उनकी खुशबू ले रहे थे। साथ में बताया कि पिसे हुए चावल के घोल से मिलाकर मधुबनी डिजाइन बनाई जाती है। माली की घास उखाड़ता देख टीचर ने बताया कि घास की जड़ें बहुत <coughs> सॉरी अंदर तक होती हैं। अचानक बच्चों ने बरगद के पेड़ की लटकनों पर झूला झूलना शुरू किया। टीचर ने बताया कि इनकी जड़ें हैं, ये पेड़ को सहारा देती हैं। माली ने बच्चों को तरह तरह के फल दिए जिनका वह रसास्वादन करते रहे। इस तरह घूमते घामते ज्ञान बटोरते घर को रवाना हो गए। ठीक है, यहाँ पर देखिए अपनी विषय वस्तु यानी कि अभ्यास वर्कशीट स्टार्ट होती है। तो आइए अपना गुलदस्ता सजाएं, प्रैक्टिस वर्कशीट को अपन सॉल्व करें। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर गुलदस्ता सजाने के लिए फूलों की किस्में और रंग आपको बताना है। जैसे गुलाब, गुलाब मैंने लाल लिखा है, इसके बाद गुलाब काला भी होता है और गुलाब पीला भी होता है, तो बहुत से रंग होते हैं। ज़्यादातर गुलाब लाल पाया जाता है, इसलिए मैंने लाल लिख दिया। ठीक है, गेंदा, अब मैंने गेंदा यहाँ पर पीला लिखा है, आप बोलोगे कि गेंदा लाल भी होता है, तो आप लाल भी लिख सकते हो। ठीक है, <clears throat> चमेली, चमेली कैसा है? सफ़ेद। गुड़हल, गुड़हल कैसा है? लाल। कनेर का फूल, कनेर का फूल कैसा है? सफ़ेद एवं पीला। अपन को जो कलर पसंद है और जो कलर में आपने देखा है वो कलर आप लिख सकते हैं। ठीक है ना। कमल, कमल कैसा है? लाल, गुलाबी। <clears throat> इसके बाद आइए मधुबनी डिजाइन को जानें। तो ये एक मधुबनी डिजाइन दी गई है जो चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाई जाती है। आपने अभी देखा था। तो राज्य अपन लिख देंगे अपना मध्य प्रदेश, जिला कौन सा, जो भी आपका जिला हो, राज्य आपको मध्य प्रदेश ही लिखना है। जिला आपका जो भी हो, जैसे छतरपुर और भी बालाघाट, मतलब जो आपका जिला हो वो आप लिख सकते हैं। मधुबनी का अर्थ चित्रकारी, मधुबनी डिजाइन बनाने में उपयोग की गई सामग्री पिसे हुए चावल के घोल में रंग। ठीक है, अभी देखा था आपने उपयोग किए जाने वाले फूल। तो रंग कैसे बनाते हैं अपन? हर सिंगार एंड चाइन रोज से अपन रंग तैयार करते हैं। फूलों से बनाए जाने वाले रंग, फूलों से कई तरह के रंग बनाए जाते हैं, जैसे लाल, नारंगी, पीला, हरा। तो मैंने केवल दो लिखे हैं। मधुबनी डिजाइन अधिकतर उपयोग की गई कलाकृति, उदाहरण कमल, सांप। यहाँ पर देखिए ये मोर बनी है तो अपन ने मोर लिख दिया। हिरण, हाथी, गुलाब, जो भी आपको पसंद हो। ये देखिए कमल भी दिखाई दे रहा है तो अपन कमल भी लिख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद मेरी बगिया के फूल, अभ्यास चार। तो फूल का नाम गुलाब एंड एक गुड़हल, रंग लाल लाल, सुगंध खुशबू सुगंधित, ये भी सुगंधित। ये देखिए कटोरी जैसा दिख रहा है, एक घंटी जैसा, जैसे कि ये घंटी ऊपर से इसमें निकली हुई है, तो एक घंटी जैसा है। आगे और देखेंगे, गुलाब में कई सारी पंखुड़ियाँ होती हैं और देखिए गुड़हल जो पाँच से सात लगभग पंखुड़ियाँ होती हैं और पंखुड़ियों के बाहर हरी पत्ती जैसी संरचना दोनों में होती है, यहाँ भी होती है, यहाँ भी होती है। पंखुड़ियों के अंदर की रचना यहाँ पर बंद होती है, यहाँ पर खुली होती है। यहाँ पर देखा होगा आपने ऐसी फैली हुई पंखुड़ियाँ आपको दिख रही थी और यहाँ पर गुलाब में ऐसी गुथी हुई पंखुड़ियाँ आपको दिखती हैं, ठीक है ना। <clears throat> आगे देखेंगे, पंखुड़ियों को छूने से हाथ में लगने वाला पाउडर नहीं होता। आपने गुड़हल देखा होगा तो गुड़हल में पीला पीला सफ़ेद सा पाउडर मिलता है, तो आप हाँ लिख देंगे, ठीक है। कांटे गुलाब में होते हैं, गुड़हल में नहीं होते हैं। उपयोग पूजा में इसका भी उपयोग किया जाता है और इसको भी अपन पूजा में उपयोग करते हैं। और भी बहुत सारे उपयोग हैं जो अपन ने नहीं लिखे हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अभ्यास पाँच, मेरी पसंद का फूल व उनके भाग। जैसे अभी मैंने बताया था, ये पीले पीले होते हैं, पतले पतले, जिसे आप परागकण बोलते हैं। ये ये डंडा दिया गया है, इसको अपन फिलामेंट बोलते हैं। ये अपनी पंखुड़ी है। इसके बाद इसको अपन तना बोलते हैं और ये अपनी पत्ती है, ठीक है ना। तो अपन ने सारे भाग देख लिए। आगे चलेंगे अपन अभ्यास छः, मेरी शाला में तरह तरह के उगने वाले पुष्प, बेल पर लगने वाले पुष्प मधु, मालती, पानी में पानी के पौधों पर उगने वाले पुष्प कमल, जिनको हम आंखें बंद कर केवल खुशबू से पहचान लेते हैं गुलाब। गुलाब अगर आपके कमरे में भी रखा होगा तो आप पहचान लोगे कि यह गुलाब है। ऐसे पेड़ पौधे जिन पर फूल नहीं आते हैं, तो आपको एक ऐसा पेड़ पौधा देखना है जिन पर फूल नहीं आते। जैसे कि मैंने एलोवेरा लिखा हुआ है, जिसको ज्वार भाटा भी बोलते हैं, तो आप ऐसे नाम लिख सकते हैं। अगला है बच्चे फूल ना तोड़े, प्रधान अध्यापक ने बोर्ड बोर्ड आप इस खाली बोर्ड पर क्या संदेश लिखेंगे? देखिए <coughs> तो कुछ भी आप संदेश लिख सकते हैं, हैं। इसके बाद अपन आगे चलेंगे। रंग बनाने में सूरजमुखी, इत्र बनाने में गुलाब, चमेली, इसके बाद अगरबत्ती बनाने में मोगरा, गुलाब, गुलाब जल बनाने में गुलाब, दवाई बनाने में अश्वगंधा, रजनीगंधा, त्योहार में गुलाब, गेंदा, कमल, बहुत सारे फूल।
अगला है, मेरे गांव में बरगद का पेड़, सहारा देने वाली जड़ें, लटकन की विशेषता, पेड़ को सीधे रखना, बरगद का महत्व छाँव के लिए, उपयोग खेलने के लिए। देखिए बच्चे कितने सारे खेल रहे हैं। इसके बाद और भी उपयोग होते हैं छाँव के लिए, बहुत सारे लोग वहाँ पर बैठ जाते हैं। यहाँ पर देखिए अपना प्रोजेक्ट कार्य दिया गया, बीज से पौधा बनाना। आवश्यक सामग्री है चौड़े मुँह का कांच का गिलास, रबड़ बैंड या धागा, साबुन का एक ही तरह के राजमा के बीज, साबुन एक ही तरह के। यहाँ पर साबुत लिखना था, इन्होंने साबुन लिख दिया, साबुत यानी कि साजे, खराब नहीं, ठीक है ना। तो उपयोग कैसे करेंगे? कांच के गिलास में पानी लेकर उसमें रुई को गीला कर ले, फिर राजमा के बीज रुई में दबा कर रखें देंगे। कुछ दिन बाद बीज अंकुरित व फिर पौधा बन जाएगा, ठीक है ना। तो ये देखिए, ये दिखाया गया अपन को, ऐसे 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 जाएंगे और ये पौधा बन जाएगा। निष्कर्ष क्या निकला? सूखे और गीले बीजों में अंतर। सूखा बीज कठोर होता है और गीला बीज फूला हुआ मुलायम होता है, जिसे अपन हाथ से दबा भी सकते हैं। अगला है जड़ के उगने की दिशा, पृथ्वी के नीचे। जड़ कहाँ उगती है? पृथ्वी के नीचे। और तने के बढ़ने की दिशा पृथ्वी के ऊपर। जड़ का रंग सफ़ेद। जड़ों द्वारा रुई को जकड़ना, पेड़ का बढ़ना। पेड़ जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा वो रुई को जकड़ेगा और रुई फिर दिखाई नहीं देगी। यहाँ पर देखिए स्व मूल्यांकन, यहाँ पर इसको आपको स्वयं के द्वारा करना है, फिर भी मैं आपको इसके उत्तर बता दे रहा हूँ। बताओ मैं कौन हूँ। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है तो बीच के कुछ वर्ड खाली हैं तो आपको उनको भरना है। जैसे रजनीगंधा, कमल, गुड़हल, बोगनबेलिया, ये सब अपन भर देंगे। यहाँ पर देखिए पौधे के विभिन्न भाग व कार्य दिए गए हैं। जड़ के कार्य, तने के कार्य। जड़ का कार्य है तने को सहारा और जल का अवशोषण, और तने का कार्य फूल, पत्तियों व फलों को लगाना। तो दोनों के कार्य देख लिया अपन ने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पेज नंबर 59 यानी कि 59 तक अपन ने कंप्लीट कर लिया है। तो अब आपका क्या करना है, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है ताकि सभी के पास इसका उत्तर पहुंच सके, ठीक है। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।